Aadhar card se Google pay account create कैसे करें, यानी कि आपके पास ATM card नहीं है फिर भी आप अपना Aadhar Card के through Google pay account create कर सकते हो। इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। Then इसके लिए आपको वीडियो को फुली वॉच करना और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो को लाइक करना होगा। तो गाइस चलते वीडियो करते स्टार्ट। अब आप जिस वीडियो को वॉच कर रहे हो यानी कि देख रहे हो तो यहाँ पर आपको मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना यानी कि डिस्क्रिप्शन ओपन कर लेना होगा। Then यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएगा ऐप लिंक, यहाँ से आपको ऐप लिंक पर क्लिक करना। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करते हो then ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपके प्ले स्टोर पर। वहां से आपको google pay ऐप को इंस्टॉल कर लेना। अगर आपने इंस्टॉल कर लिया है तो यहाँ से आपको google pay ऐप को अपडेट कर लेना। Then यहाँ से आपको अपडेट पर क्लिक करना। जैसे आप यहाँ से google pay ऐप को अपडेट कर लेते हो यहाँ से आपको ओपन के बटन पर क्लिक करना। जैसे आप ओपन के बटन पर क्लिक करते हो then ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपके google pay ऐप पर। लाइक कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। Then यहाँ से आपको उस परमिशंस को अलाउ करना और यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएगा welcome to Google Pay. Then यहाँ पर अब आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर करना, यानी कि जो आपके बैंक अकाउंट में लगा हो वही मोबाइल नंबर आपको इंटर करना। जैसे मैं अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेता हूँ, इंटर कर लेने के बाद then नीचे आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ से आपको अपना ईमेल वेरीफाई कर लेना, यानी कि आपको अपना ईमेल सेलेक्ट कर लेना। Then नीचे आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। Then यहाँ से आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ समय के लिए वेट करना होगा। जैसे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड होता है लाइक कुछ इस तरह से google pay ऐप का होम पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको अपना बैंक एक्टिवेट करना होगा। Then इसके लिए अब आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना हो। जैसे आप नीचे आते हो then यहाँ पर अब आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेक बैंक बैलेंस। Then इस पर आपको क्लिक करना और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट। Then इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएगा सेलेक्ट your bank. अगर आपका बैंक इनमें से शो होता है तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। अदरवाइज नीचे आपको ऑल बैंक्स पर आना और यहाँ पर आपको टोटल बैंक्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। अगर आपका बैंक यहाँ पर नहीं मिलता तो यहाँ पर आपको टॉप पर देखने को मिलेगा सर्च बार। Then यहाँ पर अब आपको सर्च बार में सर्च करना होगा और आपका 100% बैंक मिल जाएगा। जैसे ही मैं यहाँ से अपना बैंक सेलेक्ट कर लेता हूँ then नीचे आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको परमिशंस को अलाउ करना हो। जैसे आप परमिशंस को अलाउ करते हो then यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा।
यहाँ पर अब आपको
आपको देखने को मिलेगा एडिंग बैंक अकाउंट, यानी कि यहाँ से अब आपका बैंक अकाउंट ऐड हो रहा है। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यहाँ से आपको अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना होगा।
जैसे आप।
अपना बैंक सेलेक्ट कर लेते हो then यहाँ पर अब आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट ऑप्शन होगा debit ATM card, second option होगा Aadhar card. तो आपके पास ATM card तो है नहीं, तो यहाँ से आपको Aadhar card वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करना। Then नीचे आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना होगा। Then यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएगा enter first six digit of Aadhaar, यानी कि यहाँ पर आपको अपने Aadhar card के स्टार्टिंग के सिक्स डिजिट इंटर करने होंगे। जैसे आप इंटर कर लेते हो then आपको इस एरो पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको कुछ समय के लिए वेट करना होगा। और यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएगा आधार ओटीपी।
और आपका ओटीपी ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। देन यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएगा enter six digit bank OTP, यानी कि यहाँ पर अब आपको अपना बैंक ओटीपी इंटर करना होगा। लाइक कुछ इस तरह से आपको अपना ओटीपी इंटर कर लिया। देन यहाँ पर अब आपको डन पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा set six digit UPI PIN, यानी कि यहाँ से अब आपको अपना यूपीआई पिन सेट कर लेना और इस यूपीआई पिन को आपको ध्यान रखना होगा, तभी आप बैंक बैलेंस चेक कर सकते हो या आप किसी को पैसे ट्रांसफर करना चाहते हो तो आप इजीली ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन क्रिएट कर लेना। जैसे मैं अपना यूपीआई पिन क्रिएट कर लेता हूँ, इस तरह से आपको भी इंटर कर लेना होगा। देन यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना। देन यहाँ पर आपको फिर से देखने को मिलेगा confirm six digit UPI PIN, यानी कि फिर से आपको वही यूपीआई पिन कंफर्म करना। जैसे आप कंफर्म कर देते हो देन यहाँ पर आपको फिर से डन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपका यूपीआई पिन सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा, जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। तो इस तरह से आप अपने google pay का यूपीआई पिन सेट कर सकते हो। लाइक कुछ इस तरह से google pay account create कर सकते हो विदाउट ATM card, यानी कि Aadhar Card से आप अपना google pay account create कर सकते हो। अब आपको वीडियो को लाइक करना होगा।